नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का fast study planner YouTube channel पर। जैसा कि साथियों आपको पता चल चुका होगा कि 25 जून तक आप पीईटी का ऑनलाइन फॉर्म भर सकते हैं और 28 जून तक उसमें संशोधन कर सकते हैं। देखिए, आज के समाचार पत्र में एक महत्वपूर्ण खबर निकल कर आ रही है। यदि सब कुछ ठीक ठाक रहा तो दिसंबर तक नौकरी, यानी दिसंबर तक आपकी नौकरी लग जाएगी UP triple S C PET के माध्यम से। पीईटी की परीक्षा ये अगस्त में करवा लेंगे। इसके बाद सितंबर अक्टूबर तक रिजल्ट जारी करके और अक्टूबर के महीने में तीस हज़ार पदों पर विज्ञापन निकालकर उसकी परीक्षा करवा लेंगे नवंबर में। तो देखिए, ये जो तीस हज़ार पदों का जो विज्ञापन जारी होगा, ये जो जिनकी समान एलिजिबिलिटी है, यानी वीडियो बारहवीं पास होता है और लेखपाल बारहवीं पास होता है, जूनियर असिस्टेंट होता है, इसके अलावा भी जैसे सिंचाई विभाग है या परिवहन विभाग है, इनमें बहुत सी वैकेंसियाँ आनी है, जैसा कि आपको पता होगा। इंटर कॉलेजों में क्लर्क हैं, जिनकी समान शैक्षणिक योग्यता है, उनका विज्ञापन एक साथ जारी होगा और ये विज्ञापन लगभग तीस हज़ार पदों पर होगा। और जैसे यूपीपीसीएस में या पोस्ट प्रेफरेंस भरवाई जाती है, उसी तरह से पोस्ट प्रेफरेंस भरने का मौका मिलेगा। यानी पहले पे आप वीडियो बनना चाहते हैं यानी लेखपाल या जूनियर असिस्टेंट, इस तरह से पोस्ट प्रेफरेंस भरवाई जाएगी। तो एक अच्छा मौका है आपके पास लगभग जुलाई और अगस्त दो महीने UP triple S C PET की तैयारी के लिए हैं। परीक्षा एजेंसी का चयन इसी माह कर सकता है आयोग। तो आप पीईटी की तैयारी ज़्यादा से ज़्यादा नंबर लाने की कोशिश कीजिएगा पीईटी में, क्योंकि पीईटी में जो नंबर, देखिए अभी पहले क्या खबर चल रही थी, जैसे तीस हज़ार पद हैं तो इसका तीस हज़ार का मान ले गवर्नमेंट ने दस गुना परीक्षार्थी परीक्षा में बैठाए तो तीन लाख बच्चे बैठेंगे परीक्षा में। वो तीन लाख कौन होंगे? पीईटी में जो क्वालिफाइंग करेंगे उनमें जो टॉप स्कोर यानी ऊपर की मेरिट वाले तीन लाख बच्चे केवल परीक्षा में बैठ पाएंगे। यह भी कुछ स्पष्ट नहीं किया है सरकार ने कि पीईटी जैसे टेट की परीक्षा होती है उस तरह क्वालिफाइंग होगा या फिर ये स्कोर कार्ड के आधार पर बैठाने की बात करते हैं कभी। तो अगर वैसे हुआ तो आपको अधिक से अधिक नंबर लाने की आवश्यकता है। पहला विज्ञापन तीस हज़ार पदों पर होगा, जो कि कंबाइंड सभी पदों के लिए एक साथ जारी होगा। तो यदि वीडियो आपको पसंद आई हो तो हमारे चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब कर सकते हैं। धन्यवाद दोस्तों।